Hello friends, welcome to my channel multiple garden. Friends, आज हम बात करेंगे बहुत ही कम बजट में हम अपने Garden को डेकोरेट कैसे करें ताकि हमारे प्लांट की खूबसूरती और भी बढ़ जाए। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे stone painting के बारे में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। फ्रेंड्स, हमें stone painting बनाने के लिए कुछ सामान की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले चाहिए हम, हमें एक पत्थर इस साइज की, देख लीजिए स्टोन, और एक्रेलिक फैब्रिक का वाइट कलर मैंने लिया है। आपको ये कोई भी स्टेशनरी शॉप में 30 से 35 रुपए में मिल जाएंगे। Red colour and acrylic fabric का ब्लैक कलर। और हमें चाहिए एक पेंसिल और दो ब्रशेस। ये ब्रशेस के साइज़ मुझे याद नहीं है फ्रेंड्स, मैंने काफ़ी पहले ले रखा था, आप देखकर आइडिया लगा लीजिएगा। और एक चाहिए हमें एयरबड। बस इतना सा ही हमें सामान चाहिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये पेंसिल से यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन कुछ इस तरह से ड्रॉ करेंगे। लाइन अच्छी तरह से विजिबल होना है फ्रेंड्स। उसके बाद हम ब्रश को कलर पे डिप करते हुए ब्लैक कलर हम यहाँ पे करेंगे। ब्रश को थोड़ा सा ही डिप करना है फ्रेंड्स कलर में, पूरी तरह ब्रश को डिप ना करें। और कुछ इस तरह से हम यहाँ पे कलर करेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अब हम इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सूख जाए। फ्रेंड्स, अगर आपके पास एक ही ब्रश है और दो कलर अप्लाई करना है तो आप इस तरह से ब्रश को वॉश करने के बाद सेम ब्रश से आप दूसरे कलर अप्लाई कर सकते हो फ्रेंड्स। अब हम बचे हुए पोर्शन में रेड कलर कर देंगे और अच्छी तरीके से सूखने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास हेयर ड्रायर है तो आप कलर को सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का भी इस्तेमाल कर सकते हो फ्रेंड्स, इससे कलर बहुत जल्दी सूख जाती है। फ्रेंड्स, अब ये अच्छी तरीके से सूख चुका है। अब हम पेंसिल से इसके बीचों बीच एक एकदम सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। हो गया। अब हम इस लाइन पर पतले ब्रश की मदद से ब्लैक कलर करेंगे। अगर आप चाहो तो बिना पेंसिल के सीधा ब्लैक कलर से भी लाइन ड्रॉ कर सकते हो फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अब हम इस एयरबड की मदद से ब्लैक कलर के स्पॉट बनाएंगे।
सूखने के बाद ये कुछ इस तरह से दिख रहा है और अब हम एयरबड की मदद से वाइट कलर की दो स्पॉट बनाएँगे और इसे भी अच्छी तरह तरीके से सूखने देंगे। सूखने के बाद अब हम छोटे ब्रश की मदद से वाइट स्पॉट के अंदर एक छोटी सी ब्लैक डॉट बनाएँगे कुछ इस तरह से। और अब ये इसकी आँखें बन गई है। देखिए ये अभी कंप्लीट हो चुका है और ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये काफ़ी क्यूट लग रहा है देखिए फ्रेंड्स। और इसी तरीके से जो है मैंने तीन lady bug तैयार कर चुकी हूँ मैं फ्रेंड्स। और अभी जो मैंने बनाया है ये है और ये अब मिलाकर हो गया चार।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये पॉट काफ़ी क्यूट है। ये देखिए, आप चाहो तो इसे इंडोर भी रख सकते हो फ्रेंड्स। ये देखने के लिए जितना क्यूट है फ्रेंड्स, बनाने के लिए भी उतना ही इजी और सिंपल है। मैंने इसे मदर्स डे स्पेशल में बनाया था फ्रेंड्स। मैंने इसे कैसे बनाया है अगर आप जानना चाहो तो नीचे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप चाहो तो चेक कर सकते हो फ्रेंड्स। और आप इसे कुछ इस तरीके से भी डेकोरेट कर सकते हो फ्रेंड्स। ये भी बहुत क्यूट लग रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए इसकी खूबसूरती और बढ़ के आ गया है फ्रेंड्स। stone painting को जो है आप मिनिएचर Garden यानी कि फेरी Garden को डेकोरेशन करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, बहुत क्यूट लगेगा फ्रेंड्स।